फ़िल्म की शुरुआत में हमें एक लड़के को दिखाया जाता है जिसका नाम अकीरा है। वो ज़ॉम्बीज से अपनी जान बचाकर भाग रहा होता है। अब हमें एक साल पीछे की कहानी दिखाई जाती है जब अकीरा को एक फ़िल्म बनाने वाली कंपनी में जॉब मिली थी। जॉब के पहले दिन वो बहुत खुश था क्योंकि उसे वही जॉब मिली थी जिसका वो सपने देखा किया करता था। यहाँ काम कर रहे सारे लोग उसका बहुत अच्छे से वेलकम करते हैं। कंपनी का चीफ अकीरा से कहता है कि अगर तुम्हें कुछ पूछना हो तो तुम मेरे से पूछ सकते हो। अब अकीरा को लगता है कि ये कंपनी बहुत अच्छी है। वहाँ उसकी मुलाकात एक लड़की से होती है जिसका नाम सावरी है, जिसे देखते ही अकीरा को पहली नज़र में उससे प्यार हो जाता है क्योंकि उसका बर्ताव बहुत अच्छा था। अगले सीन में हम देखते हैं कि अकीरा कंपनी में काम कर रहे लोगों के साथ पार्टी कर रहा है। वहाँ कंपनी के सारे एम्प्लॉय उसे कंपनी के बारे में बताते हैं। अब पार्टी खत्म होने के बाद अकीरा सबको गुड नाइट कहता है, लेकिन उसका चीफ उसे बताता है कि वो घर नहीं बल्कि वापस कंपनी में जा रहे हैं क्योंकि अभी बहुत काम बाकी है। इसके बाद सभी लोग वापस से जाकर काम करने लगते हैं। असल में उन लोग को बहुत ज़्यादा काम दिया जाता है, जिस वजह से उन सबको पूरी रात काम करना पड़ता है। अकीरा को भी जॉब के पहले दिन ही पूरी रात काम करना पड़ता है। इसी तरह दो रात काम करने के बाद अकीरा किसी तरह ऑफ़िस से निकल पाता है। वो बहुत ज़्यादा थक चुका था, इसलिए वो घर जाके सीधा बिस्तर पे लेट जाता है। अगली सुबह अकीरा फिर से ऑफ़िस जाता है, जहाँ उसे फिर से बहुत सारा काम दे दिया जाता है और जब वो कंपनी के चीफ से कुछ पूछने के लिए जाता है तो वो उसे बहुत डांटता है। अब अकीरा को ये समझ आ चुका था कि जितना वो इस कंपनी को अच्छा समझता था उतना है नहीं। अब एक दिन वो अपने दोस्त से मिलने के लिए जाता है और उसे अपने काम के बारे में सब कुछ बताता है, लेकिन उसका दोस्त उसे जलाने के लिए कहता है कि उसका काम तो मस्त चल रहा है और वो अपनी ज़िंदगी में भी बहुत खुश है और एक मॉडल उसकी गर्लफ्रेंड है। अब अकीरा भी उसे जलाने के लिए उसे वो दिन याद दिलाने लगता है जब उसके दोस्त की वजह से उसका पूरा टीम चैंपियनशिप हार गया था, जिसे सुनकर उसके दोस्त को बहुत गुस्सा आ जाता है और उन दोनों के बीच झगड़ा हो जाता है। अब अकीरा को उस कंपनी में काम करते हुए एक साल हो जाता है और अब अकीरा अपने काम को लेकर पूरी तरह से डिप्रेशन में जा चुका होता है और उसको सुसाइड करने का भी मन होने लगता है। वो इस काम को छोड़ भी नहीं सकता क्योंकि उसके पास नया काम ढूँढने का भी वक्त नहीं है और इस दुनिया में इसे भी बेकार कंपनीज़ है जहाँ पर उसकी ज़िंदगी इससे भी बदतर होगी। अब हमेशा की तरह वो तैयार होकर काम पर जाने लगता है, लेकिन तभी वो देखता है कि एक आदमी एक औरत को खा रहा है क्योंकि वो एक ज़ॉम्बी बन चुका है। अब वो अकीरा पर भी हमला कर देता है और जब वो वहाँ से भागने लगता है तो उसके पीछे और भी ज़ॉम्बीज पड़ जाते हैं। उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि ये ज़ॉम्बीज कैसे और कहाँ से आ गए। अब वो भागते हुए छत की ओर जाता है और किसी तरह एक गेट को कूद कर अपनी जान बचा लेता है, लेकिन तभी वो देखता है कि पूरे शहर में तबाही मची हुई है और लगभग सभी लोग ज़ॉम्बीज बन चुके हैं, लेकिन वो ये सब देखकर दुखी नहीं होता है, बल्कि बहुत खुश होता है क्योंकि उसे दिन रात काम करना पड़ता था। लेकिन अब से उसे काम पर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है और अब वो ये सोचने लगता है कि अब उसे क्या करना चाहिए। तभी उसे सावरी की याद आती है, जिसे वो बहुत पसंद करता है। अब वो पाइप के ज़रिए छत से नीचे उतरता है और अपनी साइकिल की मदद से किसी तरह सावरी के घर तक पहुँच जाता है, लेकिन सावरी के घर का दरवाज़ा पहले से ही खुला हुआ था और जब वो घर के अंदर जाता है तो सावरी काफ़ी डरी हुई थी क्योंकि घर के अंदर पहले से ही एक ज़ॉम्बी है जो अकीरा का बॉस है। दरअसल सावरी का उसके बॉस के साथ चक्कर चल रहा था। अब वो ज़ॉम्बी अकीरा के ऊपर हमला कर देता है, लेकिन किसी तरह अकीरा उसे ज़मीन पर गिरा देता है, जिसके बाद सावरी आकर उसके सर पर वार करती है, जिससे वो ज़ॉम्बी मर जाता है। लेकिन तभी अकीरा देखता है कि उस ज़ॉम्बी ने सावरी को पहले ही काट लिया है, जिस वजह से वो भी ज़ॉम्बी बन जाती है। अब वो ज़ॉम्बी उसके ऊपर हमला कर देती है, लेकिन वो खुद को किसी तरह बचा के वहाँ से भाग जाता है। अब वो घर जाकर ये तय करता है कि वो अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से जिएगा और उन सब चीज़ों को करेगा जो वो हमेशा से करना चाहता था। लेकिन काम की वजह से वो कर नहीं पा रहा था। वो एक डायरी निकालता है और उसमें वो सब कुछ लिखता है जो वो ज़ॉम्बी बनने से पहले करना चाहता है, जैसे कि अपने कमरे की साफ़ सफ़ाई करना, बाइक चलाना और अपने बालों को कलर करना। इसी तरह वो सौ चीज़ें लिखता है। अब अगली सुबह सबसे पहले वो अपने कमरे की साफ़ सफ़ाई करता है, फिर वो बाज़ार में जाकर बहुत सारा खाने पीने का सामान ले आता है, फिर वो सैलून में जाकर अपने बालों को कलर करता है जो उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं आता, इसलिए वो फिर से अपने बालों को पहले जैसा काला ही कर लेता है। अब वो एक बड़ी सी बिल्डिंग में खुद का ही तस्वीर बनाता है, फिर वो एक पटाखे की दुकान में जाता है और वहाँ से बहुत सारे पटाखे ले लेता है, लेकिन वापस आते वक्त उसके पीछे एक ज़ॉम्बी पड़ जाता है, लेकिन रास्ते में ही उसे एक बाइक मिल जाता है तो वो अपनी साइकिल को फेंकता है और बाइक चलाने लगता है, फिर वो रात को उन सब पटाखों को आकाश में छोड़ देता है। अब वो अगले दिन बड़े ही आराम से खाना खा रहा होता है, लेकिन तभी वो देखता है कि नमक और सॉस तो खत्म हो चुका है, जिसे लेने के लिए वो एक दुकान में जाता है। पर वहाँ उसे एक लड़की मिल जाती है जिसका नाम शिजुका होता है, जिसे वो देखता ही रह जाता है क्योंकि उसे वो बहुत पसंद आती है। वो उससे बात करने की कोशिश करता है, लेकिन शिजुका कहती है कि ऐसे टाइम पर तुम्हें सिर्फ़ ज़रूरत की चीज़ें लेने के लिए ही बाहर आना चाहिए। इतना बोलते ही उन्हें एक आदमी की आवाज़ आती है जिसके पीछे एक ज़ॉम्बी पड़ चुका था। उसे बचाने के लिए अकीरा बाहर आता है, लेकिन वो ज़ॉम्बी उसके ऊपर भी हमला कर देता है, इसलिए वो भागते हुए वापस दुकान के अंदर चला जाता है। पर उस ज़ॉम्बी को शिजुका अकेली ही संभाल लेती है। अब शिजुका वहाँ से जाने लगती है, तब वो लड़का उससे कहता है कि हमें साथ रहना चाहिए, लेकिन वो उसे साफ़ मना कर देती है क्योंकि वो इतने लापरवाह इंसान के साथ नहीं रहना चाहती जो सिर्फ़ एक नमक के लिए दुकान तक आ जाए। इतना कहकर वो वहाँ से निकल जाती है। अब रात को अकीरा को अपने दोस्त की याद आती है, इसलिए वो उसे कॉल करता है, लेकिन उसका दोस्त एक होटल में फंस चुका था क्योंकि उसके रूम के बाहर ही कई सारे ज़ॉम्बीज हैं, पर अकीरा कहता है कि वो उसे बचाने के लिए आ रहा है। अब वो अपनी बाइक से उसके पास जाने लगता है, उसे रास्ते में कई सारे ज़ॉम्बीज मिलते हैं, फिर भी वो नहीं रुकता है। नेक्स्ट पार्ट के लिए वीडियो को लाइक करें।